Hey guys, student notes में आपका स्वागत है। ये एडवर्टाइजिंग सीरीज़ की अनदर वीडियो है और अगर आपको पूरी सीरीज़ का लिंक चाहिए तो वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे what is advertising message. Message के बारे में हम पिछली काफ़ी वीडियोज़ में स्टडी करते हुए आ रहे हैं कि advertising message होता क्या है। इसमें थोड़ा और डिटेल में इसे जानने की कोशिश करेंगे, थोड़ा इन डेप्थ तरीके से समझेंगे इसे। तो अभी तक जस्ट हमने इतना ही देखा है कि मैसेज वो है जो हम कम्युनिकेट कर रहे हैं। अगर मैसेज ही नहीं है हमारे पास तो हम कम्युनिकेट ही क्या करेंगे, दोनों पार्टीज़ के बीच में इंटरेक्शन ही नहीं होगा, एडवर्टाइज़र और कस्टमर दोनों इंटरेक्ट ही नहीं करेंगे क्योंकि कोई मैसेज ही नहीं है। तो मैसेज एक मेन सोर्स है जो कि कनेक्ट कर रहा है। अभी तक हमने इतना पढ़ा, अभी थोड़ा और डिटेल में जानते हैं इसके बारे में। एडवर्टाइजिंग कम्युनिकेशन के जब हम प्रोसेस की बात करते हैं तो उसमें सेंडर है, एनकोडिंग करता है इस मैसेज को। तो ये मैसेज है हमारा इस प्रोसेस का, जो कि एक लिंक क्रिएट कर रहा है सेंडर और रिसीवर के बीच में। अब बात करते हैं कि advertising message क्या है। एडवर्टाइजिंग कम्युनिकेशन की प्रोसेस में अगर हमें एक इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन बनाना है तो उसके लिए हमें मैसेज की ज़रूरत पड़ती है सेंडर और रिसीवर के बीच में। तो अगर कोई मैसेज ही नहीं है तो कम्युनिकेशन भी क्यों होगा? इसलिए एडवर्टाइजिंग की ज़्यादातर इफ़ेक्टिवनेस मैसेज पर डिपेंड होती है। किसी भी एडवर्टाइजिंग का एक मैसेज क्रिएट करना काफ़ी कंफ्यूजिंग, फ्रस्ट्रेटेड, हेयर पुलिंग काम हो सकता है, क्योंकि जब भी एडवर्टाइजिंग के मैसेज को तैयार किया जाता है तो उसके काफ़ी एन नंबर ऑफ रीजंस होते हैं मैसेज बनाने के, कि हमें अवेयरनेस क्रिएट करनी है, अटेंशन ग्रैब करनी है, इंटरेस्ट बनाना है, कोई एक्शन चाहते हैं हम कस्टमर साइड से। तो ऐसी एन नंबर ऑफ और भी चीज़ें होती हैं जो कि एक मैसेज को क्रिएट करने के पीछे होती हैं। इसलिए मैसेज बनाना काफ़ी कंफ्यूजिंग, फ्रस्ट्रेटेड और हेयर पुलिंग काम होता है। Advertising message में इंक्लूड होती हैं ये 7 चीज़ें: information, fact, opinion, idea, pictures, brand symbol, appeal. तो 5 पॉइंट के साथ हम काफ़ी फ्रेंडली हैं, अवेयर हैं इनके बारे में कि information, fact, opinion, idea, picture ये क्या क्या है और कैसे यूज़ होते हैं। पिछली काफ़ी वीडियोज़ में हम ये कवर कर चुके हैं। ब्रांड सिंबल और अपील देखते हैं हम यहाँ पे। ब्रांड सिंबल जैसे कि McDonald, Pepsi, Coca-Cola, इनके अपने ब्रांड सिंबल्स होते हैं। जैसे कि आप इस इमेज की हेल्प से आसानी से समझ पाएंगे कि ब्रांड सिंबल्स क्या होते हैं। ये सारे के सारे ब्रांड सिंबल्स हैं। कोई भी ब्रांड है उसका अपना एक ब्रांड सिंबल ज़रूर होता है। Coca Cola, Pampers, Sony, Google, Ray-Ban, Ford, eBay, Visa, McDonald, Red Bull, Colgate, Facebook, Microsoft, इस तरह के सबके ब्रांड अपने अपने हैं। हर ब्रांड का अपना एक सिंबल होता है जिसे कहते हैं ब्रांड सिंबल।
सेवन्थ है अपील। अपील क्या है कि हमें कैप्चर करनी है हमारे कस्टमर्स की अटेंशन, जैसे कि ह्यूमर्स हो सकते हैं, जैसे Mentos एड, एडवेंचर हो सकते हैं, Thums-Up, इमोशनल अटैचमेंट हो सकती है जैसे इंश्योरेंस की एड्स एक्सेट्रा। ऐसे मतलब हम कैसे कैप्चर कर सकते हैं हमारे कस्टमर की अटेंशंस को, उसे हम कहते हैं अपील। इसके साथ मैसेज की इफ़ेक्टिवनेस डिपेंड करती है कि कैसे हम अपने मैसेज को डिज़ाइन करते हैं और फ्रेम करते हैं। ये जो हमने 7 पॉइंट पढ़े जो कि इंक्लूड होते हैं हमारी एडवर्टीज़मेंट में, इनको कैसे हम इफ़ेक्टिव वे में यूज़ करें अपने मैसेज में ताकि हम अच्छे से डिज़ाइन और फ्रेम कर पाएँ अपने मैसेज का, तो उस पर हमारी मैसेज की इफ़ेक्टिवनेस डिपेंड करती है। इसका मतलब ये है कि मैसेज का फॉर्मेट, कंटेंट और ऑब्जेक्टिव क्या क्या होने वाले हैं, और ये सब वेरियस फैक्टर पर डिपेंड करता है, जैसे कि कंपटीटर स्ट्रेटेजी क्या है, कंज्यूमर का बाई बिहेवियर कैसा है, प्रोडक्ट के फीचर्स क्या हैं, लीगल फैक्टर कौन कौन से हैं जो कि इफेक्ट करते हैं कंपनी को, उसके इंटरनल एनवायरनमेंट को, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को, एडवर्टीजमेंट का बजट कितना है, नेचर ऑफ कस्टमर क्या है, एक्सेट्रा। ऐसे एन नंबर ऑफ चीज़ हैं जो कि देखी जाती हैं किसी भी मैसेज को बनाते समय। तो स्ट्रेटजीज़ क्या हैं Advertising message की, ये हम पॉइंट से ही एक ओवरव्यू लेते हैं। ब्रांड रिकॉल, कि अगर कोई ब्रांड है काफ़ी पॉपुलर है तो उसे माइंड में बना के रखना, बार बार याद दिलवाते रहना, उसे ब्रांड रिकॉल है। परसुएड एक्वायर करना नए नए कस्टमर्स को, कस्टमर्स के बिहेवियर में चेंज करना, अगर वो पहले से ही किसी एक प्रोडक्ट को लेके हैबिचुअल है तो कैसे उसे दूसरे प्रोडक्ट की ओर उन्हें अट्रैक्ट करना है। फोर्थ है create attention of product, product की अटेंशन कैसे ग्रैब करनी है। फिफ्थ और लास्ट है promote buying action of customer, कि कस्टमर हमारे प्रोडक्ट को खरीदे उसके लिए क्या क्या स्टेप्स हमें लेने हैं। तो ये कुछ स्ट्रेटजीज हैं हमारे Advertising message के रिगार्डिंग।
तो वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपकी कोई क्वेरी है इस वीडियो या फिर किसी भी टॉपिक के लिए तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं वहीं पे आपको रिप्लाई करके या फिर अलग से वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.